नमस्कार दर्शकों, आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। शुक्र गोचर परिवर्तन किए हैं और लगभग सात अगस्त से सात अगस्त तक रहेंगे, दो अक्टूबर तक रहेंगे। तो जो ये सात अगस्त से दो अक्टूबर तक जो रहने वाले हैं, इसका प्रभाव मेष राशि पे कैसा प्रभाव पड़ने वाला है, मेष राशि के जातक को कैसा फल मिलेगा, देखिएगा। जो बताऊंगा वो होकर ही रहेगा, एक भी बात मत छोड़िएगा। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, अब सात अगस्त से दो अक्टूबर तक चेंज करेंगे, किसमें जाएंगे? ये आपका अभी तो खैर यहाँ पे है, लेकिन ये चले जाएंगे कर्क राशि में आ रहे हैं शुक्र, वो भी वक्री होके। लेकिन सात जुलाई से सिंह राशि में थे, जो सात जुलाई से लेके सात अगस्त तक जो पहले एक महीने था ये इसमें थे, लेकिन मंगल के साथ थे, शुक्र मंगल के साथ थे। तो जो बीता हुआ जो एक महीना है, इसमें जो आ, क्या हुआ होगा मेष राशि के साथ, सबसे पहले मंगल ने बुरी तरह से मंगल ने शुक्र को खत्म किया है, बुरी तरह से खत्म किया है। तो ये दूसरा घर, और कहीं ना कहीं देखा जाए तो शनि का भी वक्री दृष्टि रहा है, समझिएगा, शनि का भी वक्री दृष्टि मंगल पे भी है और शुक्र पे भी है, और यहाँ पे इस घर को भी देखा है, ठीक है। अब देखिए, शनि वक्री होके दृष्टि कर रहे हैं शुक्र को। अगर अकेले शनि रहते हैं तो शुक्र को कोई ज़्यादा नुकसान नहीं होता, लेकिन साथ में मंगल आ गए हैं, और जब मंगल आ गए हैं तो मेष राशि के लिए मंगल बहुत महत्वपूर्ण रोल निभाता है। तो लगन के साथ धन भाव का जुड़ना, समझिएगा, लग्न के साथ धन भाव का जुड़ना मतलब ये इंडिकेट कर रहा है, और शुक्र मंगल विच्छेद करवाते हैं। तो ये मुझे जहां तक लग रहा है कि कुछ आपके द्वारा आपके मेहनत से किया गया कुछ चीज सफल नहीं हुआ। जैसे कि मैं पिछले एक महीने की बात कर रहा हूँ, कुछ आपने बहुत मेहनत से आपने किया, बहुत मेहनत से, बहुत परिश्रम से किया पैसे के लिए, जैसे कि नौकरी के लिए आपने परिश्रम किया या कुछ प्रोजेक्ट के लिए, कुछ काम धंधे के लिए आपने परिश्रम किया, लेकिन वो फायदा उतना दे ही नहीं पाया। मतलब आपके द्वारा किया गया मेहनत का पूरा रिजल्ट नहीं मिला, फाइनेंस से रिलेटेड, पैसे से रिलेटेड, पैसे कमाने के लिए, जैसे कि नौकरी का भी होता है, नौकरी लगने के लिए आपने जो मेहनत किया वो आपको नहीं फल मिला, उसमें आपको सफलता नहीं मिला, नहीं मिला, नहीं मिला, ये इंडिकेशन दे रहा है। ऐसा हुआ होगा जरूर। अब बहुत से लोग कमेंट किए कि ऐसा मेरे साथ तो नहीं हुआ है, तो किन, अब आपको आना है खुद के कुंडली पे, खुद के कुंडली पे आना है। Date of birth, time, place, birth डालेंगे तो कुंडली कहीं से भी बन जाती है, या अगर आपके पास खुद का कुंडली हो तो बहुत अच्छी बात है। तो उसमें आप ये ये चीज़ जरूर देखना, जरूर देखना और कमेंट करना। देखना, बिना देखे कमेंट नहीं करना है। देखिए खुद के कुंडली में शुक्र को देखिए। जैसे शुक्र मैं बताया हूँ, जैसे कि शुक्र आपके एक दो सात आठ बारह, जैसे कि शुक्र यहाँ बैठे हैं तो यहाँ पे पाँच नंबर है, तो आपकी कुंडली को देखिएगा, या date of birth time place डाल के कुंडली बना लीजिए, बहुत से एप्लीकेशन है, कहीं से बन जाएगा। उसमें अगर आपके शुक्र जो हैं, जैसे कि यहाँ पाँच नंबर बैठे हैं, तो आपके कुंडली में शुक्र बैठे होंगे, वीनस बोलते हैं उसको इंग्लिश में, एक दो सात आठ बारह नंबर में बैठे हैं, तो समझिएगा कि ये दिक्कत आपके साथ नहीं हुआ। हुआ भी होगा तो माइनर सा हुआ होगा, कोई नुकसान नहीं हुआ होगा। लेकिन जिनका ये कंडीशन नहीं बना, जिनका शुक्र इस नंबर में नहीं रहा, उनको ये जरूर कुछ ना कुछ दिक्कत हुआ होगा पैसे को लेके। पैसा हो सकता है कुछ भी, मतलब आपके द्वारा किया गया मेहनत का रिजल्ट आपको नहीं मिला। साफ शब्दों में आपके द्वारा किया गया मेहनत का फल नहीं मिला, नहीं मिला, नहीं मिला। कमेंट करिएगा, जरूर हुआ होगा मेष राशि वाले, ठीक है, जरूर हुआ होगा। हाँ, ये जरूर देख लीजिएगा शुक्र किस नंबर में बैठे हैं, तब कमेंट करिएगा। शुक्र अगर इन नंबर में बैठे होंगे एक दो सात आठ बारह में, तो ऐसा आपके साथ नहीं हुआ होगा। लेकिन शुक्र अगर इस नंबर में नहीं होंगे तो हुआ होगा। या शुक्र अगर आपके राहु मंगल के साथ अगर होंगे, शुक्र यहाँ बैठे हैं तो यहाँ पे मंगल बैठ गए हैं, तो आपकी खुद के कुंडली में शुक्र के साथ मंगल बैठे हो या राहु बैठे हो खुद के कुंडली में, या इसके अपोजिट यहाँ पे शुक्र बैठे हो या मंगल बैठे हो आपके खुद के कुंडली में, तो भी दिक्कत हुआ होगा। तो ये दो चीज़ें हैं। और अगर मान लीजिए दशा देखने आता हो, अगर आपको दशा देखिए, दशा भी दिख जाता है और देखने आए, तो अगर कहीं शुक्र का दशा अंतर्दशा चल रहा होगा ना, तो 99 नहीं 100% ये दिक्कत आपके साथ हुआ ही होगा, हुआ ही होगा, हुआ ही होगा। अब आगे क्या होगा? अब जैसे ये शुक्र आ जाएंगे इसमें, तो यहाँ पे जब शुक्र आएंगे ना यहाँ पे, तो यहाँ पे कोई बुरा प्रभाव किसी ग्रह का नहीं है। यहाँ तो खैर शनि पड़े थे, तो शनि का प्रभाव तो खैर पड़ा ही पड़ा, उलझन का समय रहा ही रहा, एक महीने एक महीने उलझन, काफ़ी उलझन भरा स्थिति रहा। लेकिन अब क्या होगा, अब जैसे यहाँ पे शुक्र आ जाएंगे कर्क में, तो यहाँ पे पैसा को लेके, जैसे कि शुक्र बताया मैंने ना कि ये इसमें आ गए हैं, तो एक जो अभी तक आप मेहनत कर रहे थे उसका परिणाम नहीं मिल पा रहा था ना, तो अब आपको मिलेगा। अब आप देखोगे कि जो एक महीने जो संघर्ष चल रहा था उस संघर्ष में आपको राहत मिलेगा। ये जो दो अक्टूबर तक चलेगा अभी, तो दो अक्टूबर तक का बहुत ज़्यादा चांसेस है कि अब आपको आपके मेहनत का रिजल्ट अब आपको मिल जाएगा, ज़रूर मिलेगा। जैसे कि जॉब चेंज करना चाहते हो या जॉब के लिए कोशिश कर रहे हो, तो जॉब कोशिश कर भी रहे होंगे जॉब के लिए, या पैसे के लिए कुछ कोशिश कर रहे होंगे, बिजनेस बढ़ाने का सोच रहे होंगे या कुछ नया करने का सोच रहे होंगे, तो ये काम अब आपके साथ हो जाएगा, अक्टूबर तक के समय में हो जाएगा। कंडीशन क्या है, शुक्र अच्छा होना चाहिए, मतलब शुक्र खुद के आपके खुद के कुंडली में एक दो सात आठ बारह में होना चाहिए। अगर ये कंडीशन रहा तो पक्की बात है, पक्की बात है कि दो महीने के अक्टूबर तक बड़ा अच्छा संकेत आपको देखने को जरूर मिलेगा। और सप्तम का भी बात कर रहा हूं, लेकिन देखिए एक बात एक, एक बात बता रहा हूं मैं आपको, लगन और सप्तम का भी संदेश है। तो एक पिछले एक महीने में पार्टनरशिप में दिक्कत हुआ होगा, या अगर रिलेशनशिप में रहे होंगे दिक्कत हुआ होगा, पार्टनरशिप में खास तौर से दिक्कत हुआ होगा, देख लीजिएगा। बहुत से लोग का पार्टनरशिप ब्रेक हुआ होगा, रिलेशनशिप ब्रेक हुआ होगा। मेष राशि वाले बहुत से लोगों का रिलेशनशिप पार्टनरशिप ब्रेक हुआ, कमेंट करिएगा, या दोस्ती में दरार आया होगा, कमेंट करिएगा। पिछले एक महीने की बात कर रहा हूँ, ये हुआ होगा। अब अब भले अब पैचअप हो सकता है, भले अब अच्छे से रिलेशनशिप बन जाए, संबंध वापस जुड़ जाए, वो अलग बात है, लेकिन ये जरूर हुआ होगा। और अगर आपकी कुंडली में अगर शुक्र अच्छे नहीं हुए हों, शुक्र अगर अच्छे नहीं होंगे आपकी कुंडली में तो अलग बात है, लेकिन शुक्र अगर इस कंडीशन में नहीं रहा होगा, एक दो सात आठ बारह में आपकी खुद के कुंडली में शुक्र नहीं रहा होगा ना, तो ये दिक्कत आपके साथ जरूर हुआ होगा, धोखा हुआ होगा, पार्टनर आपको धोखा दिए होंगे, ये रिलेशनशिप में प्रॉब्लम जरूर हुआ होगा। हाँ देखिएगा, कमेंट करिएगा, खुद समझ आएगा आपको। तो ये रहा, और अब अब वही रहा, थोड़ा सा हो जाएगा तो अब पुराने चीज़ें, पुराने रिलेशनशिप, पुराने संबंध अब आपके फिर से सही हो जाएंगे। तो ये कंडीशन दिख रहा है। पिछले का समय बता दिया मैंने, अब क्या होगा वो भी बता दिया। और आपके खुद के कुंडली में ग्रह कैसे हैं ये बहुत महत्वपूर्ण है। तो आप दिए गए नंबर पे व्हाट्सअप करके आप मेरे से बात कर सकते हो। कुछ चार्जेज हैं, कुछ दक्षिणा है, वो पे करके आप मेरे समय लेके आप मेरे से व्यक्तिगत बात कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगा लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर जरूर करिएगा। जय हिंद, जय भारत।